नमस्ते स्टूडेंट, आज हम लोग लिमिट के बारे में जानेंगे। लिमिट है क्या? लिमिट एक अप्रोचिंग वैल्यू है फंक्शन का। याद रखिएगा, अप्रोचिंग वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं। चलिए हम लोग इस फंक्शन से समझने की कोशिश करते हैं। X square minus one by x minus one, अगर आप इसमें एग्जैक्ट वैल्यू वन बिठाते हैं तो आपको क्या मिलता है? ज़ीरो बाई ज़ीरो। ये जो फॉर्म मिला इसको हम लोग इनडिटर्मिनेट फॉर्म कहते हैं। ऐसे सेवन फॉर्म है जिसे इनडिटर्मिनेट फॉर्म कहा जाता है। Infinity by infinity, zero by zero, infinity minus infinity, zero to the power zero, zero into infinity, infinity to the power zero and one to the power infinity. ऐसे इनडिटर्मिनेट फॉर्म अगर आपको मिले तो वहाँ पे आपका मैथमेटिक्स वर्क नहीं कर सकते, वहाँ मैथ्स नॉर्मली बिहेव नहीं करता। चलिए, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? हम लोग एग्जैक्टली वन का वैल्यू नहीं लेंगे, हम लोग कोशिश करेंगे वन के बहुत करीब जाने की और चेक करके देखेंगे फंक्शन का वैल्यू क्या मिलता है। तो चलिए बढ़ते हैं। अगर आप इस डेटा को देखते हैं, हमने x का वैल्यू धीरे धीरे वन के करीब लिया और फंक्शन का वैल्यू आप देख सकते हैं धीरे धीरे टू के करीब बढ़ रहा है। आप वन के करीब जा रहे हैं, फंक्शन का वैल्यू टू के करीब जा रहा है। आप अगर 0.5 की जगह 1.1 लेते तो यहाँ आपको 2.1 मिलता। अगर आप 1.01 लेते 2.01 आता। तो आपको क्या मिल रहा है, इस तरफ से भी अगर आप धीरे धीरे वन के करीब बढ़ते आपका फंक्शन का वैल्यू भी धीरे धीरे टू के करीब आता। हमें दोनों तरफ से चेक करने होते हैं और देखने होते हैं क्या रिजल्ट सेम दे रहे हैं। अगर देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से आपको इंटरेस्टिंग सिचुएशन देखने को मिलता है। जब आप पर्टिकुलर एग्जैक्टली मतलब एग्जैक्ट वैल्यू को ले रहे थे और फंक्शन में बिठा रहे थे तो आपको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहे थे। आप कोई पर्टिकुलर वैल्यू भी ढूंढ नहीं पाएंगे अगर इनडिटर्मिनेट फॉर्म आए तो। बट जब हम लोग अप्रॉक्स जा रहे थे, नाइबरहुड को देख रहे थे, वन के रिजल्ट टू के करीब जा रहा था। इसी को हम लोग, इसी वैल्यू को हम लोग लिमिट कहते हैं।
चलिए इसका ग्राफ को देखते हैं किस तरह दिखता है। इसका ग्राफ आपको इस तरह दिखेंगे, जहाँ पे आप देख सकते हैं होलो है, मतलब यहाँ पे आपका फंक्शन वर्क नहीं कर रहा। पर हम लोग क्या किए, वन के बहुत करीब गए, इस तरफ से भी और इस तरफ से भी, और हमें क्या दिख रहा है, देखिए जो रिजल्ट मिल रहे हैं वो टू के करीब आ रहे हैं दोनों तरफ से। जब हम लोग इस तरफ से भी बढ़े, इस तरफ से भी बढ़े, तो टू के करीब आ रहे हैं। कैसे रीड करेंगे और कैसे सिंबल है आप देख सकते हैं। ये जनरल सिंबल है, कभी-कभी एल I am के जगह एल टी भी यूज़ किए जाते हैं। चलिए इसको रीड करते हैं किस तरह से रीड किया जाता है। Limit of f of x as x tends to c is L, और इसको रीड कर लीजिए। Limit of x square minus x by x minus one as x approaches one is two. Sir अगर लेफ्ट हैंड और राइट हैंड इक्वल नहीं हुए, है ना, हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, इसलिए हमें दोनों तरफ से चेक करने होते हैं। ठीक है, अगर फंक्शन आपको इस तरह दिख जाए जहाँ से आप लेफ्ट हैंड की तरफ से बढ़ रहे हैं आपको एक अलग सा वैल्यू, और राइट हैंड की तरफ से बढ़ रहे हैं आपको एक अलग सा वैल्यू मिल रहा है, तो ऑर्डिनरी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करता। Yes, left hand limit exist कर रहा है, राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, दोनों अगर एग्जिस्ट करते हैं इससे ये कंक्लूड नहीं होता है कि ऑर्डिनरी लिमिट एग्जिस्ट करेंगे। आपको देखने होंगे क्या वो दोनों इक्वल है। अगर दोनों इक्वल होते हैं तभी आप कह सकते हैं limit of a function exist at that particular point. ठीक है, <clears throat> चलिए अब हम लोग जानेंगे क्या लिमिट सिर्फ डिफिकल्ट फंक्शन के लिए होते हैं? बिल्कुल नहीं, लिमिट आप नॉर्मल फंक्शन पर भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे x बाई टू, ये इसमें अगर आप टेन का वैल्यू बिठाते हैं तो ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं देता। That means अगर आप डायरेक्ट वैल्यू लेते एफ ऑफ टेन तो टेन बाई टू आपको क्या मिलेंगे, फाइव।
इसमें आपने लिमिट लिया, उसमें भी आपको फाइव मिला। तो लिमिट आप किसी भी फंक्शन पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Do you know the value of one by infinity? अगर ऐसा सवाल पूछा जाए तो बिल्कुल आप कह सकते नहीं। अब सवाल है सर ऐसे क्यों? देखिए रीज़न भी बहुत अच्छे से लिखे हैं। The simplest reason is that the infinity is not a what number, it's it's an idea, it's abstract noun. यहाँ पे कोई पर्टिकुलर नंबर नहीं, तो यहाँ आप मेजर नहीं कर पाएंगे। ये क्या है, एक अनडिफाइंड है अगर इन्फिनिटी वर्ड आए तो, बट आप बहुत करीब जा सकते हैं इन्फिनिटी के। तो यहाँ लिमिट को अगर आप देखते हैं, अगर आप कहते हैं कि limit of one by x as x tends to infinity, मतलब एक्स का वैल्यू बहुत बड़ा है, तो आपको क्या दिख रहा है इस ग्राफ से देखिए, अगर एक्स का वैल्यू बहुत बड़ा होता है धीरे धीरे, ये जो ग्राफ है ये वन बाई एक्स का ग्राफ है, एक्स का वैल्यू आप बहुत बड़ा करते जाइए तो आपको क्या दिख रहा है, वाई का वैल्यू जो है धीरे धीरे जीरो के करीब जा रहा है। तो इससे हम लोग कंक्लूड कर सकते हैं कि एग्जैक्ट इन्फिनिटी नहीं, पर इन्फिनिटी के नाइबरहुड की जो वैल्यू आएंगे अगर एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी होते हैं तो one by x tends to कहाँ जाएंगे, जीरो के करीब, and that is the limit. उम्मीद करते हैं लिमिट का कंसेप्ट आपको समझ में आया। तो इससे आप क्या कंक्लूड कर सकते हैं, when you see limit think approaching, not exact value, neighbourhood है, याद रखिएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। Thank you.